Hello friends, welcome back again in E notes. तो TURBO MACHINERY का यूनिट 3 हम पढ़ेंगे जिसका नाम है centrifugal pump। तो फर्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे introduction. ओके, तो स्टार्ट करते हैं centrifugal pump। ज़्यादा नहीं है, I think मैं 2 या 3 लेक्चर में ये centrifugal pump ख़त्म कर दूंगा। ऐसे हमारा यूनिट 3 TURBO MACHINERY का ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो इससे पहले लेक्चर्स में हमने, अ, वाटर टरबाइन के बारे में पढ़ा था, कितने टाइप के वाटर टरबाइन हैं उनके बारे में वन बाई वन डिस्कस किया था। तो नाउ ये हमारा, अ, लास्ट टॉपिक है इस यूनिट का, that is centrifugal pump। तो सबसे पहले पार्ट 1 में हम देखते हैं इसके introduction. Introduction हम देखेंगे centrifugal pump काम कैसे करता है, दिखता कैसा है, उसका वर्किंग क्या है, ठीक है, कंपोनेंट्स कौन कौन से हैं। ओके, सबसे पहले देखते हैं हम क्या होता है centrifugal pump। Pump is a power absorbing device used to increase the pressure energy of the liquid and lift liquid from a lower to a higher level at the expense of mechanical energy. ये देखो, ठीक है, ये हमारा है centrifugal pump, ठीक है। अब ये हमारा ये सक्शन पाइप, ये suction pipe horizontally means on the paper horizontally connect है हमारी ये टेल रेस। जैसे कि हमारा आप खेत वेत में देखते होंगे, खेत में कैसा रहता है, हम बगल में नदी रहता है, नदी या तालाब रहता है बगल में, बगल में हमने पाइप लगाया, ये ये हमारा है फुट वाल्व। फुट वाल्व क्या करता है, पानी को ज़्यादा सरफेस बनाता है ताकि पानी को अच्छे से सक कर सके, ठीक है। तो ये हमारा फुट, अ, फुट वाल्व है। तो यहाँ से पानी हमारा ये क्या होता है, हमने इसमें, अ, पावर दिया पंप में, पंप में जैसे आप पावर दोगे पंप स्टार्ट होगा रोटेट होना। तो ये मैकेनिकल एनर्जी क्या करता है, प्रेशर एनर्जी को यहाँ पे क्या करता है, इंक्रीज करता है। तो प्रेशर एनर्जी को इंक्रीज कर देगा, प्रेशर एनर्जी को इंक्रीज करेगा और यहाँ पे क्या करेगा हमारा सक-, अ, यहाँ पे पूरे जितना वाटर है, वाटर है, वाटर को स-, with the help of suction pipe, uh, suck करेगा यहाँ पे, और वाटर को हमारा बाहर डिलीवरी पाइप से बाहर की ओर लिफ्ट कर देगा। लोअर लेवल से हायर लेवल को लिफ्ट करने का काम करता है हमारा centrifugal pump। Okay, now definitions क्या है इसके। It is defined as a machine which convert mechanical energy into pressure energy. Mechanical energy को प्रेशर एनर्जी में कन्वर्ट करता है, ठीक है। क्योंकि हमने देखो, हमने क्या किया centrifugal pump में, हमने पावर दिया, इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड की, इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड की, तो हमारा ये मैकेनिकल वर्क हो रहा है। ये रोटर, ये जो हमारा इम्पेलर लगा हुआ है एक्चुअली यहाँ पे इम्पेलर, इम्पेलर है, इम्पेलर में ये ब्लेड्स लगे हुए हैं, तो इम्पेलर रोटेट हो रहा है। तो ये मैकेनिकल एनर्जी क्या कर रहा है, ये वाटर को शक कर रहा है और बाहर की ओर भे-, अ, भेज रहा है, ठीक है, with the help of electricity और द मैकेनिकल एनर्जी। तो so this mechanical energy change into pressure energy, ठीक है। ये था हमारा centrifugal pump। Now a turbo machine which converts mechanical energy into pressure energy by means of centrifugal action on the liquid and raises the liquid from the lower level to higher level is known as centrifugal pump, ठीक है। वो TURBO MACHINE जो कन्वर्ट करता है मैकेनिकल एनर्जी को प्रेशर एनर्जी में by means of centrifugal actions, ठीक है, from lower, lower level to higher level is known as centrifugal pump। Okay, अब इसका वर्किंग देखते हैं, काम कैसे करता है। तो मैंने आपको जस्ट अभी बताया ही, बता ही दिया है काम कैसे करता है। फिर भी, अ, वर्किंग जो हमारा स्टैंडर्ड वर्किंग है वो हम देखते हैं, ठीक है। Working principle, the first step in the operation of centrifugal pump is priming, ठीक है। प्राइमिंग, अब प्राइमिंग क्यों करते हैं हम? प्राइमिंग मतलब होता है, आप जैसे कि आ, कभी देखे होगे पंप चालू कर, आ, जैसे पंप आपने चालू किया तो आप देखा कि अब पानी नीचे से लिफ्ट नहीं हो रहा है, ठीक है, पानी नीचे से लिफ्ट होकर आप जहाँ जा रहे हो वहाँ पे नहीं जा रहा है, तो वहाँ पे फिर आप क्या करते हो, आप इसका जो ये डिलीवरी पाइप है, ये डिलीवरी पाइप से आप यहाँ पे एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ वाटर इसमें ऐड करते हो, ताकि ये हमारा डिलीवरी पाइप पूरा, ये जो सक्शन पाइप है यहाँ से लेके पूरा सक्शन पाइप, ये पंप से लेके यहाँ तक वाटर फुल हो जाए, ठीक है। वो एक एनर्जी, एक उसको बोलते हैं हम लोग प्राइमिंग। अब प्राइमिंग का और अच्छे समझते हैं। और प्राइमिंग, प्राइमिंग करने का एक और रीज़न है, कभी-कभी आप देखोगे आपने जो यहाँ पाइप कनेक्ट किया उसमें आ, पानी कुछ देर, आ, कुछ अमाउंट ऑफ वाटर है, कुछ अमाउंट ऑफ एयर, कुछ अमाउंट ऑफ वाटर, कुछ अमाउंट ऑफ एयर, ऐसे आप पाइप में देखोगे ऐसे आपका वाटर बाहर की ओर आ रहा है, उसमें कुछ अमाउंट ऑफ वाटर है, मीन्स अगर हम ऐसे बना के दिखाइए पाइप ही पाइप है हमारा, ठीक है, यहाँ पे कुछ अमाउंट ऑफ वाटर देखोगे, यहाँ पे कुछ एयर देखोगे, कुछ वाटर कुछ एयर, ऐसे छोड़ छोड़ कर कभी पानी हमारा बाहर निकलता है, ठीक है। ये कारण होता है हम हमारा क्या होता है इसमें एयर वाटर, ये जो हमारा centrifugal pump है ये एयर जब कंडक्ट कर लेता है तब ऐसा होता है, ठीक है। तो इसको निगलेक्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, पहले प्राइमिंग करते हैं, एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ वाटर पूरा पंप से लेके यहाँ तक हम फिल कर देते हैं, ताकि कोई भी एयर इसके बीच में ना हो, क्योंकि आप पानी फिल करोगे तो यहाँ से पूरा पंप में भरते हुए यहाँ तक पानी जाएगा, उनके बीच में कोई एयर स्पेस ही नहीं बचेगा कि एयर एंटर हो। फिर जब आप मोटर स्टार्ट करोगे तो वो पानी बाहर आएगा और साथ में जो हमारा पॉन्ड का या लेक का वाटर है वो साथ में बाहर आएगा यूनिफॉर्म मोशन में, कोई बीच में एयर नहीं आएगा। तो कोई इससे हमारा क्या होगा, यूनिफॉर्म टाइप में वाटर बाहर आएगा हमारा, ठीक है। तो ये था कुछ हमारा प्राइमिंग, इसलिए हम प्राइमिंग करते हैं। नाउ नेक्स्ट है, after the primed the delivery valve is still kept closed, ठीक है। जो जैसे हमने प्राइमिंग कर लिया, पूरा प्राइमिंग करने के बाद ये डिलीवरी वाल्व को हमने हाथ से ऐसे क्लोज कर दिया, ठीक है। इसे हम क्लोज कर देते हैं। क्यों क्लोज करते हैं? At at the electric motor is started to rotate the impeller, ठीक है। तो हमने क्या किया, प्राइम करने के बाद हमने अपने डिलीवरी हेड को वाल्व को क्लोज कर दिया, उसके बाद मोटर को हमने चालू कर दिया, okay. The rotation of impeller produces a forced vortex, forced vortex which result in increased pressure. अब क्या होता है, जब आप उसको वाल्व को क्लोज करते हो, वाल्व को क्लोज, क्लोज करोगे तो वाटर थोड़ा, मतलब वाटर मॉलिक्यूल्स थोड़े दूर दूर है, ठीक है। आपने हाथ से उसे क्या किया, वाल्व पैक, पैक कर दिया। अब जैसे मोटर चालू करोगे तो मोटर क्या होगा, पूरे नीचे से सक करना चालू करेगा, बट आप ऊपर से ढक दियो, पानी निकल ही नहीं रहा है, तो उसमें वहाँ क्या होगा, आपकी प्रेशर एनर्जी बहुत ज़्यादा बढ़ेगी आपके वाटर का, और फिर आप जैसे हाथ हटाओगे तो एकदम हाई प्रेशर से आपका वाटर बाहर की ओर आना चालू हो जाएगा, ठीक है।
Now when the delivery valve is opened, the liquid is made to flow in an outward radial direction, outward radial direction with increased velocity and pressure, with increased velocity and pressure. तो जो हमारा स्पाइरल केसिंग लगा हुआ है, ये स्पाइरल केसिंग का आप देखोगे यहाँ एरिया कम है, कम है, फिर अचानक एरिया ज़्यादा हो गया, फिर ऐसे निकला, तो एरिया कम से एरिया ज़्यादा, तो यहाँ पे क्या हो रहा है आपका काइनेटिक एनर्जी कम हो रही है, ठीक है, काइनेटिक एनर्जी कम हो रही है, प्रेशर एनर्जी बढ़ रही है। तो ऐसे ये हमारा केसिंग का भी बहुत ज़्यादा यहाँ पे हाथ होता है हमारे centrifugal pump में। Okay, now the casing should be so shape that the part of kinetic energy is converted into useful pressure energy. ये केसिंग का शेप जो है, आज यहाँ पे हम देखते हैं कि एरिया कम है, कम है, फिर अचानक एरिया ज़्यादा होने लगा, तो ये काइनेटिक एनर्जी को कम करने का का, काम करता है, काइनेटिक एनर्जी को कम करता है, एरिया बढ़ रहा है, काइनेटिक एनर्जी कम हो रहा है, ड्यू टू दिस पूरा काइनेटिक एनर्जी हमारा यूजफुल प्रेशर एनर्जी में चेंज हो रहा है, ताकि हाई प्रेशर से हमारा लिक्विड बाहर की ओर आए, ठीक है। तो ये था हमारा। अब देखते हैं यहाँ क्या क्या है। तो ये हमारा सम्प टैंक, ये हमारा सम्प टैंक जिसे बोलते हैं, जहाँ पे वाटर हमारा स्टोर रहता है या रिजर्वायर बोलते हैं, ये सम्प टैंक। सम्प टैंक से आपका सेंट्रीफ्यूगल के सेंटर तक का डिस्टेंस को हम लोग बोलते हैं सक्शन हेड, ठीक है। ये आपका लगा हुआ है यहाँ पे फुट वाल्व, किस में लगा है, सक्शन पाइप पे, सक्शन पाइप पे हमारा फुट वाल्व लगा हुआ है, ठीक है। ये आपका स्पाइरल केसिंग, ये आपका इम्पेलर जिसमें ब्लेड्स लगे हुए हैं, ये आपके centrifugal pump का बेस। ओके, नाउ ये है हमारा डिलीवरी पाइप जहाँ से वाटर डिलीवर हो रहा है, जहाँ आप चाह रहे हो डिलीवरी पाइप, और ये है डिलीवरी वाल्व जिसको आप क्लोज करके प्रेशर इंक्रीज कराते हो, ठीक है। ये डिलीवरी वाल्व, और इसके सेंटर से, centrifugal pump के सेंटर से आपका डिलीवरी वाल्व पाइप के हाइट तक, उसको बोलते हैं हम लोग डिलीवरी हेड। एक सक्शन हेड है यहाँ पे और एक हमारा डिलीवरी हेड है, याद रखना आगे काम आएगा, ठीक है। अब कंपोनेंट्स देखते हैं कौन कौन से कंपोनेंट्स। एक तो इम्पेलर लगा होता है, हमने जैसे देखा, एक केसिंग है हमारा, एक सक्शन पाइप लगा हुआ है, एक डिलीवरी पाइप लगा हुआ है, एक डिलीवरी वाल्व लगा हुआ है। तो इतने इतने ही कंपोनेंट हमारा centrifugal pump में होते हैं। आप चाहो तो वन बाई वन इम्पेलर क्या होता है, कितने टाइप का होता है, केसिंग किस किस केसिंग का काम कैसे है, केसिंग कैसे वो करता है, सक्शन पाइप कैसे सक करता है वाटर, ये सब आप वन बाई वन पढ़ सकते हो, but not important, but exam point of view एक बार आप देख लेना, ताकि अगर पूछ दे ऐसा कि centrifugal pump का ड्राइंग करो, उसका वर्किंग बताओ, उसे कंपोनेंट्स के बारे को एक्सप्लेन करो, तो काम आएगा, ठीक है। तो आप वन बाई वन एक बार देख लेना। ओके, नाउ अगला है हमारा that is classification of centrifugal pump. जैसे हमने टरबाइन पढ़ा था तो वहाँ भी क्लासिफिकेशन ऑफ टरबाइन पढ़े थे हम लोग, सेम टू सेम हमें हम लोग यहाँ भी क्लासिफिकेशन ऑफ centrifugal pump पढ़ेंगे। तो उस क्लासिफिकेशन ऑफ centrifugal pump में आता है सबसे पहला according to the working head. According to the working head means low head pump, medium head pump और high head pump. Low head pump के लिए हेड लिमिटेड टू 15 मीटर, ठीक है, हेड उसका लिमिटेड 15 मीटर तक होता है approximate. Horizontal shaft is used, horizontal shaft use करते हैं हम लोग। Type of casing is volute with no guide vane. अब ये वॉल्यूट और नो गाइड वेन क्या होता है अभी जस्ट हमारा आएगा, डिस्कस करेंगे, ठीक है।
Volute, volute, uh, with no guide vanes. Actually होता क्या है, ये आपका केसिंग, केसिंग हुआ, केसिंग में आपका ये लगा हुआ है इम्पेलर, ठीक है, इम्पेलर लगा हुआ है। इम्पेलर के आगे हम एक और गाइड वेन लगा देंगे। तो यहाँ लिखा है type of casing is volute with no guide vane. Guide vane नहीं है तो हमने इम्पेलर के साथ कोई भी गाइड वेन नहीं लगाया है। और ये हमारा कुछ वॉल्यूट, मतलब यहाँ से एरिया कम हो रहा है और एरिया ज़्यादा हो रहा है, ठीक है, this is volute nature. Now medium head pump. Medium head pump क्या होता है, head between 15 metre to 14 metre. Head क्या होता है, 15 मीटर से 14 मीटर के रेंज में। और volute casing with guide vane, देखिए, ये देखिए वॉल्यूट केसिंग है, ठीक है, ये हमारा ग्रीन कलर जो आपको दिख रहा है ये इम्पेलर, और इम्पेलर के ऊपर लगा हुआ हमारा गाइड वेन, ठीक है। तो ये था हमारा लो हेड पंप के लिए। हाई हेड पंप क्या है, हेड अबव 40 मीटर, 40 मीटर के ऊपर, ऊपर का आपका हेड है अगर आपके वाटर का, then usually, uh, this is high head pump use करते हैं। That is usually a multi stage arrangement. उसके लिए मल्टी स्टेज अरेंजमेंट, एक centrifugal pump लगाएँ, उसके बाद कहीं पानी स्टोर किया, फिर वहाँ से centrifugal pump लगाएँ, फिर ऊपर भेजे, तो ऐसे मल्टी स्टेज अरेंजमेंट यूज़ करते हैं हम लोग वाटर को हाई हेड को हाई हेड तक पहुँचाने के लिए, ठीक है। शाफ्ट में भी हॉरिजेंटल और वर्टिकल शाफ्ट आपका हॉरिजेंटल भी हो सकता है, वर्टिकल्स भी हो सकते हैं। For deep wells vertical shaft are used. बहुत ज़्यादा गड्ढा है, मतलब आपका वेल जो है, कुआँ है, बहुत ज़्यादा अंदर तक है, then vertical shaft are used, ठीक है। तो ये था हमारा अकॉर्डिंग टू वर्किंग हेड के हिसाब से क्लासिफिकेशन ऑफ centrifugal pump. अब आता है हमारा according to type of casing. अब हम type of casing, volute casing क्या होता है, वॉर्टेक्स केसिंग क्या होता है, डिफ्यूजर केसिंग क्या होता है, ये तीन हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। Okay, volute casing. Volute casing is a spiral form with increasing cross section area towards the discharge end, ठीक है। ये देखो यहाँ से ये डिस्चार्ज हो रहा है, तो आप देखोगे यहाँ से यहाँ पे एरिया कम है, यहाँ पे एरिया कम है, कम है, फिर ज़्यादा, फिर ज़्यादा, फिर एरिया ज़्यादा। एक्चुअली, um, ड्राइंग थोड़ा, uh, गलत बना है, बट आप समझ लेना। यहाँ पे एरिया कम है, फिर ज़्यादा, फिर ज़्यादा, फिर ज़्यादा, फिर ज़्यादा, फिर एरिया, मतलब ये आपका यहाँ से, यहाँ से आपका जो डिस्चार्ज एंड, यहाँ से डिस्चार्ज हो रहा है, तो यहाँ से डिस्चार्ज एंड का एरिया बढ़ती जा रहा है, ठीक है। तो वॉल्यूट केसिंग ऐसा कुछ होता है। मतलब आपको अगर अच्छे से मैं बना के दिखाऊं तो कुछ इस तरह होता है, ठीक है। आपका ऐसा इम्पेलर लगा होता है, ठीक है। एरिया कम है, एरिया कम है, फिर एरिया बढ़, बढ़ता गया, बढ़ता गया, बढ़ता गया, बढ़ता गया, बढ़ता गया, ऐसा, तो ऐसा कुछ होता है, ठीक है। तो ये होता है हमारा वॉल्यूट केसिंग, ठीक है। तो क्या लिखा था, volute casing is a spiral form with increasing cross sectional area towards the discharge end, towards the discharge end. अगला लाइन लिखा है The increase in area of flow decrease the velocity of flow. अब ये हम एरिया क्यों इंक्रीज रहता है, बिकॉज जब एरिया इंक्रीज होगा, ठीक है, तो उसकी वेलोसिटी क्या होगी, कम होगी। वेलोसिटी कम होगी तो प्रेशर एनर्जी क्या होगा, बढ़ेगा। तो हाई प्रेशर एनर्जी से हमारा लिक्विड बाहर की ओर आएगा। सो, यहाँ पे लिखा भी है the pressure of the liquid increase as velocity decrease because kinetic energy converted into pressure energy. ठीक है, मैं दिखा देता हूँ यहाँ पे, अगर नहीं दिख रहा हो तो दिस। नाउ अब आता है हमारा that is vortex casing. Vortex casing कैसा होता है? In a vortex casing, a circular chamber is introduced between the impeller and the casing. ये आपका क्या है, इम्पेलर, और ये आपका क्या है, केसिंग। इम्पेलर और केसिंग के बीच में एक सर्कुलर वॉर्टेक्स चैम्बर हमारा होता है, that is my vortex casing. The the efficiency of this type of casing is more compared to the simple volute casing because loss of head due to eddies is reduced considerably. जो एडी फॉर्मेशन होता है, यहाँ पे एडीज फॉर्मेशन कम होता है ड्यू टू वॉर्टेक्स चैम्बर। एक सर्कुलर वॉर्टेक्स चैम्बर के कारण जो एडीज, एडीज मतलब वाटर आया और ऐसे ऐसे आपके केसिंग के सरफेस से टकरा कर ऐसे ऐसा कुछ होने लगा, टर्बुलेंट टाइप का, जैसे हमने पढ़ा था, ऐसा एडीज फॉर्मेशन होने लगा। ड्यू टू दिस एफिशिएंसी कम होती है, तो ये वॉर्टेक्स चैम्बर क्या करता है हमारा, उस एडी को कम करता है। ठीक है, अब आता है हमारा डिफ्यूजर केसिंग। डिफ्यूजर केसिंग कैसा होता है, कुछ ऐसा होगा। Diffuser casing, the the impeller surrounded by a series of guide vanes mounted on the ring which is called diffuser. ठीक है, ये आपका अंदर जो ब्लैक कलर से दिख रहा है ये हमारा क्या है, इम्पेलर। ये हमारा है इम्पेलर। इस इम्पेलर के ऊपर हमें ये जो आपको ब्लू कलर से दिख रहा है, ये हमने गाइड व्हील और गाइड वेंस लगा, गाइड व्हील लगाया है जिसमें गाइड वेंस हमारे लगे हुए हैं। तो इसे हम क्या बोलेंगे, डिफ्यूज, इसे हम, इसे ही हम डिफ्यूज़र बोलते हैं। तो डिफ्यूज़र केसिंग कैसा होता है कि अब इम्पेलर के ऊपर हमारा गाइड वेन लगा होता है, गाइड व्हील लगा होता है, दैट इज माई डिफ्यूज़र। अब काम क्या है, as the area of guide blade increase the velocity of flow through guide blade reduce, this increase the pressure of liquid. अब ये गाइड वेन का काम क्या करता है, ये एरिया बढ़ा रहा है, तो एरिया बढ़ रहा है तो यहाँ वेलोसिटी तो कम हो रही है, लेकिन कुछ ज़्यादा अच्छे से कम नहीं हो रही, तो हमने गाइड व्हील लगा दिया। तो वाटर की जो वेलोसिटी, वेलोसिटी से सक कर रहा है, उस वेलोसिटी को गाइड वेन क्या कर रहा है, कम कर रहा है। जब वेलोसिटी को कम कर रहा है तो काइनेटिक, काइनेटिक एनर्जी कम हो रही है, काइनेटिक एनर्जी कम हो रही है तो आपकी प्रेशर एनर्जी बढ़ रही है। ठीक है, क्योंकि काइनेटिक एनर्जी क्या होता है हमारा one by two M V square. Velocity कम हो रही है, काइनेटिक एनर्जी कम होगी, काइनेटिक एनर्जी कम होगी तो प्रेशर एनर्जी बढ़ेगा दिस कंडीशन में। ओके, तो हाई प्रेशर से हमारा वाटर बाहर की ओर आएगा। नाउ अगला हमारा क्लासिफिकेशन है centrifugal pump का, that is according to number of impeller. Number of impeller में impeller mean single stage pump और मल्टी स्टेज पंप, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। और भी बहुत सारे क्लासिफिकेशन हैं हमारे, जैसे कि आपको मैं बता देता हूँ, अगर हो सके तो पढ़ लेना।
According to fluid entrance to the impeller, fluid जो फ्लूइड इम्पेलर में कैसे फ्लूइड आता है उसका भी दो तीन टाइप का single entry pump, double entry pump ऐसा होता है। और होता है according to direction of flow of water through the impeller, radial flow pump, axial flow pump, mixed flow pump. तो ये सब हमने टर्बाइन में देखा था, इसलिए मैं आपको यहाँ पे नॉर्मल जो, जो मतलब टर्बाइन से हट कर हैं वही क्लासिफिकेशन मैं यहाँ बता रहा हूँ। बाकी सब हमारा टर्बाइन में हमने देखा, इसलिए मैं आपको यहाँ नहीं बता रहा हूँ, ठीक है। तो फर्स्ट लेक्चर टर्बाइन का आप वहाँ पर देख लेना, आपको मिल जाएगा, ठीक है। ओके, तो हम लोग देखते हैं सिंगल स्टेज पंप क्या होता है। Single stage pump, if the centrifugal pump consist of one impeller, only one impeller, then it is known as single stage pump. It is usually used for the low head. Single stage pump हम लो हेड के लिए यूज़ करते हैं। मल्टी स्टेज पंप, जैसे मैंने इससे पहले आपको बताया था कि हाई हेड पे हमको क्या करते हैं, मल्टी स्टेज अरेंजमेंट लगाते हैं क्योंकि हेड ज़्यादा है, ठीक है। तो सिंगल स्टेज पंप का यूज़ है लो हेड पे। और मल्टी स्टेज पंप क्या होता है, if a centrifugal pump consist of two or more impeller then it is known as multi stage pump. The impeller may be mounted on the same shaft और डिफरेंट शाफ्ट। और जो इम्पेलर है आप चाहो तो सेम शाफ्ट में लगा सकते हो, चाहे डिफरेंट शाफ्ट में यूज़ करके और आप multi, multi, multi stage arrangement आप कर सकते हो, ठीक है। तो ये स्पेशली हाई हेड के लिए यूज़ करते हैं मल्टी स्टेज पंप, ठीक है। तो इतना ही था हमारा फर्स्ट इंट्रोडक्शन में। हमने इंट्रोडक्शन में देखा कि वर्किंग कैसा है, कंपोनेंट्स कौन-कौन से हैं हमारे centrifugal pump के, और क्लासिफिकेशन क्या होता है centrifugal pump का, ठीक है। तो I think आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। फिर भी अगर कोई दिक्कत है तो डिस्क्रिप्शन में मेरी मेल आईडी दी हुई है, आप मुझे कॉन्टैक्ट करके क्वेश्चंस पूछ सकते हो। ओके, तो thank you for watching this video, please like and share it.